आज हम एक प्रोग्राम डिस्कस करेंगे राइट ए प्रोग्राम को जन्रेट ओल टू डिजिट प्राइम नंबर को जन्रेट करना है तो यह 11th क्लास के लिए है यह वीडियो 11th क्लास के बच्चे इस वीडियो को अच्छे से देखेंगे और सम्झेंगे कि और और से पहले प्राइम नंबर्स क्या है आपको पकाऊ नजाए नंबर्स भी चार नॉट्ट वीजिबल भाय दिन नंब लॉटिंग वन एंड सेल जैसे 2, 3, 5 तो ये किसी भी नंबर से टिवाइद नहीं होते या तो खुद से टिवाइद होंगे या फिर कौन से होंगे तो प्राइम नंबर्स के बारे मिं आपको लेडिय पता है तो इसके बारे मिं ज्याधे झालामन निस्कुस हम नहीं करेंगे अब two digit prime numbers, आपको two digit के prime numbers यहां पर print करना है, तो जो prime numbers है वो two digit के 10 से start होंगे, 10 और 99, क्योंकि 99 के बाद three digit आएंगे, तो 10 और 99 के 20 के prime numbers को आपको print करना है, उसके लिए ये program मेंने बना दिया है, प्रोग्रम कैसे काम कर रहा है, वो मैं आपको step by step समझाँगा, एक ही step में, अगर एक ही बार में पूरा program आप पढ़ोगे तो समझ में नहीं आएगा, तो आपको जो output है, आप output लिखी, ये इसके output हैंगे, ये output आपको पहले पता होना ज क्या चाहिए, हमारे output इस तरह सुने चीए, two digit prime numbers और सारे के सारे prime numbers यहां पर print होने चीए, 11, 13, 17, up to 97, तो इस output को ज्यान में रखने ही हम program बना सकते हैं, क्योंकि हमको अगर target पता होगा, तभी हम उसके coding program बना सकते हैं, तो output को ज्यान में रखने हैं, अब ये program कैसे काम कर है, वह आपको में पता जाता हूँ, पूरे program मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, उसमें से मैंने इतने part को disable कर दिया, यह मान लिजे कि हमारे जो program है, उसके अंदर सिर्फ यह code है, वीच का यह code है, यह काम नहीं कर रहा है, तो आप पहले इतने program को समझे, low is equal to 10, high is equal to 99, दो variables है, एक variable मैंने initialize कर दिया है, 10 पर, और जो दूसरा variable है, 99 पर initialize कर दिया है, फिर यह while loop चलेगा, और while loop की value है, जो while loop चलेगा, यह low से high तक चलेगा, मतलब 10 से लेके start होगा, 10 से start होगा, उसमें बाद loop चलेगा, loop चलने के बाद इसमें एक increment देगा, तो low की value है, 10 ती पहले, एक बाद loop चलने के बाद low की value 11 जाएगी, फिर से loop चलेगा, 11 के बाद 12 हो जाएगी, फिर से loop चलेगा, फिर 13 हो जाएगी, तो loop चलता रहेगा, जब तक की low की value हो 99 तक नहीं जाती है, तो यहाँ पर देखिए, value of variable low, किस तरा से जा रही है, first loop में 10, फिर 11, फिर 12, और अप इसको मैं discuss करता हूँ, अगले step में, अब यहाँ पर आप देखिए कि कैसे यहाँ पर random number को print कर रहा है, इसका और यह last statement लिखिया, इसका आपको, इसकी working आपको मैंने समझा दिया, बीच में जो working है, इसकी समझा, अब यहाँ पर देखिए, जो low variable है, उसकी value 10 से start होगी, और क्या होगा, हर loop के अंदर, जब भी loop चलेगा, flag की जो value है, उसको 0 से initialize होगी, यह देखिए, while low is less than equal to high, flag is equal to 0, मतलब जैसे ही loop start होगा, flag की value 0 पर initialize हो जाएगी, और जब अगली बार loop चलेगा, फिर से 0, मतलब वो loop start होते ही, अपकी value, 0 से initialize हो जाएगी, तो यह flag की initial value है, और loop खतम होने पर, flag की value क्या रहेगी, वो यहाँ पर है, तो हमारी flag की value decide करेगी, कि उस loop के अंदर, जो हमने variable use किया है, low variable, वो prime है या नहीं है, तो loop end होने के बाद, अगर हमारा flag 1 हो जाता है, तो हमें उस number को print नहीं करना है, यह देखिए, if flag is equal to 0, मतलब loop खतम होने के बाद, अगर flag की value 0 है, starting में 0 थी, और last में 0 ही है, तो उसको हमें print कर देना है, मतलब जैसे 11 है, 11 के case में flag की value 0 थी, और last में 0 रहेगी, तो उसको हमें print कर देना है, मतलब वो prime number है, 13 में भी, ऐसी है, और बीच के जो numbers है, इन में flag की value change हो रही है, 0 to 1 हो रही है, तो इनको print नहीं करना है, तो मतलब flag जो है, वो variable, वो decide कर रहा है, कि हमारा number prime है कि नहीं है, अब वो flag की value को कैसे change करेगा, उसके लिए मैंने बीच में for loop लगाया है, यहां से लेके, यहां तक, यह जो for loop है, यह decide करेगा, कि आपका number prime है कि नहीं है, अब वो कैसे check करेगा, देखिए, for i in range 2 to low, अब जो i variable है, वो 2 से लेके low तक, यह देखिए आप, range 2 to low, मतलब value of i, अब जब low variable की value 10 है, 10 है यहां पर देखिए, तो जो हमारा i variable है, उसकी value, 2 से लेके 9 तक, मतलब 2 से लेके 9 तक, सभी values को check करेगा, कि क्या कोई भी एक value, 10 को divide कर रही है के नहीं, अगर इन में से किसी ने भी 10 को divide किया, तो यहाँ पर मैंने if condition लगाई है, if low, mod low i is equal to 0, यह मतलब इन में से किसी भी variable से, अगर वो divide हो गया, तो वो flag को 1 कर देगा, तो यहाँ पर आप देखे, जो low 10 है, इस case में देखे, यहाँ पर 2, पहले 2 से check होगा, 2 से 10 डिवाइड हो गया, तो condition पहले इस step में आपके true हो गई, तो आपका जो flag बन हो गया, और flag बन होती ही break हो जाएगा, क्योंकि अगर वो एक भी number से divide होगा, तो मुझे अपले next जो number 7 से check करने की जुरूर नहीं है, इसी तरह से 11, 11 के case में क्या होगा, सबसे पहले 2 से check करेगा, 2 से 11 divide नहीं होता है, 3 से करेगा, 3 से भी नहीं होता है, 4 से करेगा, 4 से भी नहीं होता है, अब से divide करेगा वो, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, कोई भी number 11 जो है, वो किसी भी number से divide नहीं होता है, तो never true, तो आपकी जो test condition है, वो कभी भी true नहीं होगी, और आपके flag के value 0 के 0 ही रहेगी, तो 0 की 0 ही रहेगी तो यह print हो जाएगा, 11 print हो जाएगा, 12 के case में हैसा नहीं होगा, तो 2 से divide हो रहा है, 2 से divide होते ही condition false, आपकी, तो condition true हो जाएगी, condition true होते ही flag की value होन हो जाएगी, तो इसी तरह से 13, 14, 15 सब cases के लिए मैंने आपर लिखा है, and so on, last में 99, 99 के case में क्या होगा, 99, 2 से तो divide नहीं होगा, 3 से divide होगा, 3 से divide होते ही, condition true, और flag की value 1, flag की value 1 होते ही, आपका for loop and हो जाएगा, और if condition जो नीची यहाँ पर हमने use गी है, if condition में, यह print नहीं होगा, तो आपका final output हो इस तरह से आएगा,